नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। लोकतंत्र का लट्टू जबरदस्त गति से घूम रहा है। 2024, 2024, 2024 लोकसभा चुनाव की रणनीति, उसके दांव पेच, खींचतान चारों दिशा में फैले हुए हैं। विपक्ष की अहम बैठक बेंगलुरु में चल रही है। कमान सोनिया गांधी के पास है और उधर भारतीय जनता पार्टी का वॉशिंग मशीन, ऑपरेशन ईडी, देश को विपक्ष मुक्त बनाने का मिशन बहुत तेजी गति से बढ़ रहा है। 18 जुलाई को एनडीए की भी बैठक है, जिसमें अब एनसीपी अजीत पवार ग्रुप के साथ-साथ सुहेल देव भारतीय पार्टी के ओम प्रकाश राजभर भी शामिल होंगे। और इसी क्रम में 20 जुलाई से संसद का मानसून सत्र शुरू होगा, जिसका इस बार हंगामेदार रहना तकरीबन तय है। और इस सारी उठापटक के बीच निश्चित तौर पर जो एक राज्य भूला बिसरा हुआ है वह है मणिपुर, जहां बहुत तेजी से आग बढ़ती जा रही है, सुलग रहा है मणिपुर। मोदी जी की चुप्पी उस पर बरकरार है, जबकि अब ये अंतर्राष्ट्रीय मुद्दा बन चुका है। यूरोपियन यूनियन ने मणिपुर पर जो बयान जारी किया, वहां पर अल्पसंख्यकों, ईसाइयों और चर्चों पर हमले पर चिंता जताई और साथ ही यह भी कहा कि मोदी जी की चुप्पी जिस तरह से इस पे कायम है वह परेशान करने वाला है। यह है लोकतंत्र का लट्टू। राजनीतिक घटनाक्रम बहुत तेजी से चल रहा है, घटित हो रहा है। विपक्षी दलों की अहम बैठक कर्नाटक में, कर्नाटक के बेंगलुरु में शुरू हो चुकी है। नेतृत्वकारी भूमिका में इस बार सोनिया गांधी हैं। 17-18 जुलाई को 2024 में किस तरह से विपक्ष जाएगा, किस तरह से सहमति बनेगी, तकरीबन 23-24 विपक्षी दल यहां पर जुटे हैं। इसमें सबसे अहम मुद्दों पर जो चर्चा चल रही है उसमें पहला नंबर है कॉमन मिनिमम प्रोग्राम, कि विपक्ष किन नीतियों को लेकर जनता के सामने जाएगा चुनाव में। इसके साथ-साथ ईवीएम पर भी चर्चा है और इसके साथ-साथ यह भी चर्चा है कि अलग-अलग राज्यों में किस तरह से यह जो विपक्षी एकता है यह जमीन पर काम करेगी। लेकिन इसी क्रम में देखिए जो एक बहुत अहम डेवलपमेंट है, जिस पर चर्चा करनी बहुत जरूरी है कि इधर विपक्ष की बैठक शुरू होती है और उधर तमिलनाडु के शिक्षा मंत्री पोनमुदी के यहाँ छापा पड़ता है। उनके बेटे जो सांसद हैं गौतम सिंह मानी, उन पर मनी लॉन्ड्रिंग का केस है। बताया जाता है कि 2012 का मामला है जो ईडी को याद आया 2023 में, ठीक उस समय जिस समय विपक्ष की बैठक चल रही है। और इस बारे में तमिलनाडु के मुख्यमंत्री स्टालिन ने जो कहा, शायद वो सबसे बड़ा सच है। स्टालिन कहते हैं कि चुनाव प्रचार में शामिल हो गया है ईडी, और यह हमें साफ-साफ दिखाई दे रहा है। तो एक तरफ तो महाराष्ट्र का मिशन पूरा हुआ है, लेकिन अभी तस्वीर बाकी है। उत्तर प्रदेश में जिस तरह से ओम प्रकाश राजभर को वापस भारतीय जनता पार्टी ने अपने साथ लिया है और जो कयास लगाया जा रहा है वो जबरदस्त है कि क्या मुख्तार अंसारी के बेटे जो राजभर की पार्टी से विधायक हैं वह भी शामिल होंगे एनडीए में, भाजपा में। क्योंकि यहां पर थोड़ा ठहर कर, रुक कर सुनने की जरूरत है। सुनिए राजभर जी को, राजभर जी ने क्या दावा किया था।
भगवान भी आकर के हम हमारे सामने प्रकट होके कहें कि चलो भाजपा में, तब भी मैं नहीं जाऊंगा।
हाँ।
तो एक बात तो बहुत साफ है कि सुहेल देव भारतीय पार्टी के ओम प्रकाश राजभर यह बता रहे हैं कि इस समय छोटे दलों का भगवान कौन है, या यूं कहिए कि भगवान से भी बड़ा कद किसे वो मान रहे हैं। यहां पर सीधे-सीधे इशारा देश के गृह मंत्री अमित शाह पर है, क्योंकि ये तमाम जो ऑपरेशन चल रहे हैं इनकी सीधी कमान बताई जाती है कि खुद अमित शाह ने अपने पास रखी है। वही तमाम एजेंसियों को अपनी सुविधा से इंस्ट्रक्शंस देते हैं। और कई जगह खासतौर से उत्तर प्रदेश में जिस तरह से राजभर वापस आए हैं भाजपा में, वह बता रहा है कि किसी भी कोने को वे विपक्ष के लिए छोड़ना नहीं चाहते हैं। अब एक समय जो राजभर कह रहे थे कि भगवान भी हमारे सामने प्रकट होकर कहें कि चलो भाजपा में, तब भी हम नहीं जाएंगे, और आज देखिए कि वह सुहेल देव भारतीय समाज पार्टी के तमाम विधायकों को लेकर भाजपा में शामिल हो जाते हैं। और सिर्फ इतना ही नहीं, इस शख्स को भी देखिए, यह शख्स हैं दारा सिंह। यह भारतीय जनता पार्टी से नाराज हुए, गए समाजवादी पार्टी में और अब फिर वापस आ गए भारतीय जनता पार्टी में। ये जो सारा का सारा सीक्वेंस है, ये जो सारी की सारी क्रोनोलॉजी है, यह बता रही है कि भारतीय जनता पार्टी किस तरह से परेशान है कि जमीन पर विपक्षी एकता जो जोर पकड़ रही है, उससे उसे कहीं पर भी वोटों का नुकसान ना हो। महाराष्ट्र, जहां उत्तर प्रदेश के बाद सबसे ज्यादा लोकसभा सीटें हैं, वहां पर उसने विपक्ष को, दोनों को ही, शिवसेना को पहले तोड़ा और उसके बाद एनसीपी को तोड़ा। और अब उत्तर प्रदेश में जहां पर समाजवादी पार्टी और उसके साथ जो अलायंस में संगठन हैं, पार्टियां हैं, और खास तौर से ध्यान दीजिए यहां पूरा जोर पिछड़ों और दलितों पर है, पासमानदा मुसलमानों पर है। और इसमें ये जो चेहरा है अब्बास अंसारी, इनको लेकर भी बहुत कयास चल रहा है। मुख्तार अंसारी के बेटे हैं और हम सब जानते हैं कि मुख्तार अंसारी को किस तरह से उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने निशाने पर लिया। इनके ऊपर संपत्ति कुर्क होने, शस्त्र अधिनियम के तहत अनगिनत मामले हैं और सब कुछ होने के बावजूद जो पूरी कयासबाजी चल रही है, उससे लगता है कि क्या यह भी शामिल होंगे भारतीय जनता पार्टी में। सवाल सिर्फ एक दो विधायकों का नहीं है, सवाल है कि किस तरह से जमीन पर किसी भी वोट को विपक्ष के पास न जाने देने की जो रणनीति है, क्योंकि इसी उत्तर प्रदेश से आते हैं बृजभूषण शरण सिंह, जिनके ऊपर गंभीर यौन उत्पीड़न के आरोप लगे, लेकिन उनको भी भारतीय जनता पार्टी ने छुआ नहीं, क्योंकि वे दबंग नेता हैं। और यहां पर 18 को जो बैठक हो रही है एनडीए की, उसमें भी क्या इत्तेफाक है कि उसमें भी वे पार्टियां शामिल होंगी जिनके कुछ नेता कांग्रेस के नेतृत्व में जो गठबंधन की मीटिंग चल रही है बेंगलोर में, उसमें भी शामिल हुए। मिसाल के तौर पर शरद पवार, एनसीपी, और अब एनसीपी से एक अलग ग्रुप के तौर पर, सबसे बड़े समूह के तौर पे अजीत पवार, वह शामिल हैं भारतीय जनता पार्टी में। और शिवसेना, शिवसेना का एक धड़ा उद्धव ठाकरे विपक्ष के साथ खड़ा है और बड़ा खेमा खड़ा है बीजेपी के साथ। ये जो पूरा का पूरा हिसाब चल रहा है विपक्ष का और पक्ष का, भाजपा का और विपक्षी दलों का, ये जो पूरा का पूरा लट्टू चल रहा है, यह बता रहा है कि 2024 से पहले पूरी कोशिश हो रही है कि देश में अधिकांश राज्यों में जहां विपक्ष और क्षेत्रीय दल मजबूत हैं, उन्हें खत्म कर दिया जाए। भारतीय जनता पार्टी अमित शाह के नेतृत्व में ऐसा नहीं कि सिर्फ उत्तर भारत में ही अपने दांव चल रही है, विपक्ष को कमजोर करने की या अपने साथ मिलाने की कवायद कर रही है।
इस क्रम में उसने तेलंगाना में जो दांव चला है, वह भी ध्यान देने योग्य है। तेलंगाना में जिस तरह से उन्होंने केसीआर और उनके बेटे केटीआर से संपर्क साधा है, बेटे मिलते हैं अमित शाह से और अलग ढंग से एक डील होती है, उसी क्रम में आंध्र प्रदेश में जिस तरह से कवायद चल रही है, नायडू के संग, बाकी और दलों के संग भारतीय जनता पार्टी की, उस पर भी निगाह बनाए रखनी बहुत जरूरी है। क्योंकि जब विपक्ष लामबंद हो रहा है, अपने को एक साथ जोड़ने की कोशिश कर रहा है, तब देश में ऐसी सरकारें और ऐसी पार्टियां भी हैं जो सीधे-सीधे भारतीय जनता पार्टी के साथ किसी गठबंधन, किसी अलायंस में नहीं हैं, लेकिन उन्होंने अपने दरवाजे पूरी तरह उनके लिए बंद नहीं किए हैं। और शायद 2024 का चुनाव भारतीय जनता पार्टी इन तमाम दलों को अपने साथ या साथ में चलते हुए खेलना चाहती है। पूरा दांव वहीं पर है। विपक्ष जिन मुद्दों पर एकजुट है उसमें मणिपुर भी है। मणिपुर में जिस तरह से आग लगी हुई है और जिस तरह से अभी तक 3 मई से मणिपुर सुलग रहा है और जुलाई आधा बीत चुका है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उस पर एक शब्द नहीं कहते। इसे लेकर जिस तरह की चिंता जताई जानी चाहिए, जिस तरह से विपक्ष का हस्तक्षेप होना चाहिए, क्योंकि एक चीज बहुत साफ दिखाई दे रही है कि मणिपुर को जलने के लिए, सुलगने के लिए छोड़ दिया गया है, उसमें कहीं से भी हस्तक्षेप नहीं हो रहा। एक के बाद एक दर्दनाक फोटो वीडियो आ रही हैं, कभी चर्च में आग लग रही है, कभी सिलेंडर को लेकर जा रहे ट्रकों में आग लग रही है, और अब जिस तरह से एक पूरा का पूरा चक्का जाम कर, किया जा रहा है, उससे ऐसा लग रहा है कि आने वाले दिन मणिपुर के लिए और बगल के राज्य मिजोरम के लिए भी सुख और शांति के नहीं होंगे। और अंत में देखिए ये दो तस्वीरें, दो वीडियो जो बताते हैं कि जिंदगी कितने नए डायमेंशंस के साथ हमसे और आपसे मिलती है। विंबलडन में नया इतिहास रचा गया। इस मैच को, जो फाइनल मैच हुआ, इसे जनरेशन मैच कहा जा रहा है। इसमें 20 साल से कुछ महीने ज्यादा कार्लोस अल्कराज ने हराया नोवाक जोकोविच को। और ये दूसरी फोटो है जिसमें हरियाणा की जो महिलाएं हैं वे आईं और जिस तरह से सोनिया गांधी के साथ वे झूमती हुई नजर आ रही हैं, उससे पता चलता है कि हमें और आपको जिंदा दिली में विश्वास रखना बेहद ज़रूरी है। आप सबको सलाम।